बार आपको बता दें कि दिल्ली विधानसभा चुनाव का जो पहला रुझान है सामने आ गया है और एक सीट पर आम आदमी यहाँ पर बढ़त बनाती दिख रही है, जहाँ पर दो सीटों पर Bjp बढ़त बनाती हुई दिख रही है। तो पहला रुझान आठ बजे के बाद जो रुझानों का सिलसिला शुरू हुआ उसमें एक सीट पर आम पा, पाँच सीटों पर जब आज पाँच सीटों पर आप देख सकते हैं कि आम आदमी पार्टी आगे बढ़ रही है तो तीन सीटों पर Bjp को बढ़त मिलती हुई दिखाई दे रही है, यानी कि ये आंकड़े एकाएक करके बदलेंगे। आठ सीधे रुझान आ चुके हैं।
और ये रुझान का आंकड़ा, ये आंकड़ा बड़ी तेजी से बढ़ते हुए आगे जा रहा है, क्योंकि नौ सीटों पर इस वक्त आम आदमी पार्टी आगे बढ़ चुकी है और चार सीटों पर भारतीय जनता पार्टी है।
जी।
आप जाहिर तौर पर ये इस वक्त की जो स्थिति आ रही है, चाहे वो अलग अलग माध्यम से हमारे संवाददाताओं की टीमें अलग अलग जगहों पर है। दिल्ली के आठ सीटों पर रुझान आ चुका है, जिसमें आम आदमी पार्टी बढ़त बनाई हुई है, पांच सीटों पर आम आदमी पार्टी बढ़त बनाई हुई है। हमारे साथ में पहली प्रतिक्रिया के तौर पर इस वक्त आम आदमी पार्टी के नेता रमेश मोहन जी हैं। रमेश मोहन जी, दिन की शुरुआत अच्छी हो गई?
हाँ जी, दिन की शुरुआत तो अच्छी हो गई है। हम्म, और बड़ी अच्छी खबर आ रही है कि अरविंद जी भी अपनी विधानसभा से चुनाव में बढ़त बना चुके हैं। और ये देखना होगा कि दिन भर मुझे लगता है कि इस तरह की बढ़त की खबरें हमारी दल के लिए आती रहेंगी। और जिस तरह का एग्जैक्ट पोल था, एग्जिट पोल था, एग्जैक्ट पोल भी उसी तरह की आने की संभावना है।
नहीं, ये ये जो रुझान इस वक्त सामने आ रहे हैं, किस इससे उत्साहित हैं या अभी असमंजस की स्थिति है, क्योंकि ये पोस्टल बैलेट्स हैं?
जी नहीं, हम तो देखिए चुनाव प्रचार में भी उत्साहित ही थे। हमने काम के नाम पर वोट मांगा था और हमें पता था कि दिल्ली की जनता रोजगार, शिक्षा, स्वास्थ्य, इन अपने जनजीवन की समस्याओं के ऊपर मतदान करने वाली है और वो धार्मिक भड़काव वाले प्रचार में आने वाली नहीं है। तो इसलिए ये जो रुझान आ रहे हैं ये हमारे अनुमानों के मुताबिक ही आ रहे हैं और ये आगे बढ़ने पर और जब सारी सीटों के रुझान आ जाएंगे तो आप देखेंगे कि जो हमारा अनुमान था वो सही साबित होने वाला है।
नहीं नहीं, अनुमान कई बार चूंकि अलग अलग तरह की कयास आ रही है और आप लोगों की तरफ से, नेताओं की तरफ से जिस किस्म का डर पिछले दो दिनों से देखा जा रहा है, एक तरफ आप लोग आश्वस्त थे, दूसरी तरफ अब मनोज तिवारी के 48 के आंकड़ा देने के बाद में आप लोगों में एकदम से डर का माहौल आ गया। आप लोगों ने एकदम से चुनाव आयोग को लेकर के, ईवीएम को लेकर के, उसकी सुरक्षा को लेकर के एकदम से थोड़ा सा हताश तो दिखी थे।
देख नहीं नहीं नहीं, देखिए ये डर की बात नहीं थी, ये एक तरह की वैसी बात थी कि जैसे एक विद्यार्थी इम्तहान के पहली रात में जाग करके ज़्यादा पढ़ाई करने की कोशिश करता ही करता है। इसका मतलब ये नहीं कि वो विद्यार्थी कहीं डर रहा है, उसने साल भर तैयारी की है और अब वो अपनी तैयारी को अंतिम रूप देने की कोशिश में जुटा हुआ है। एग्जैक्ट एग्जिट पोल आए, <coughs> उसके बाद भाजपा के नेताओं के भी बयान आए। तो मेरा कहना ये है कि भाई जैसे एक विद्यार्थी रात भर जग करके पढ़ाई करता है और अगले दिन इम्तहान देता है, तो इसका मतलब ये नहीं कि वो डरा हुआ है अपने रिजल्ट को लेकर के। उसने साल भर पढ़ाई की है तो वो आश्वस्त है, बट ये है कि वो कोई कोर कसर छोड़ना नहीं चाहता।
जी ठीक है, मैं मैं वापस आपकी तरफ आता हूं रमेश मोहन जी। हम इस वक्त रुख कर लेते हैं, हमारे सहयोगी अमित दुबे हमारे साथ में जुड़े हुए हैं। अमित, आवाज आ रही है आपको?
अमित सुन पा रहे हैं?
जी बिल्कुल,
अमित, इस वक्त जो रुझान आ रहे हैं करीब करीब सत्रह सीटों पर रुझान आ चुके हैं, आ, माफ कीजिएगा करीब करीब पच्चीस सीटों के आसपास रुझान आ चुके हैं, जिसमें सत्रह सीटों के आसपास में आम आदमी पार्टी और सात सीटों के आसपास में भारतीय जनता पार्टी आगे इस वक्त रुझानों में दिख रही है।
जी बिल्कुल।
ऐसी स्थिति में शुरुआती रुझान क्या बता रहे हैं कि आम आदमी पार्टी के मुकाबले Bjp ने जो दावा किया था कहीं ना कहीं उस दावे के आसपास पहुंचती हुई भले धीमी रफ्तार से दिख रही है।
देखिए, चूंकि राजनीतिक विकल्प इसके अलावा कोई नहीं होता और यही वजह है कि राजनीति में हार नहीं मानी जाती और वही एक कारण सबसे बड़ा दिखता है जिस तरह से मनोज तिवारी लगातार 48 सीटों का दावा कर रहे थे। और फिलहाल एक पहले यहाँ पे दिखाना चाहेंगे कि आम आदमी पार्टी अपनी जीत को लेकर कितनी आश्वस्त है। आम आदमी पार्टी के ऑफिस में खड़े हैं, अगर दिखाएं तो यहाँ पे कितनी, यहाँ पे पहले से ही लगातार यहाँ पे तैयारियां की गई, खासतौर पे बलून्स मंगवाए गए जिनमें आम आदमी पार्टी का जिक्र किया गया है और लिखा है कि आप, और बाकायदा सिंबल भी दिया गया है आम आदमी पार्टी का। तो पूरी तरह से यहाँ पे अभी सुबह से ही जश्न का माहौल है। अब चूंकि रुझान आ चुके हैं और रुझान भी उसी तरह के हैं, अब तक जो है वो सत्रह सीटों पे आम आदमी पार्टी आगे चल रही है और जो लगातार एग्जिट पोल के जिस तरह से दावे आए थे कि आम आदमी पार्टी की पूर्ण बहुमत की सरकार बन रही है।
और ऐसे में ऐसे जी ऐसे में अमित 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 जाहिर तौर पर आप दो प्रमुख नेता आम आदमी पार्टी के मनीष सिसोदिया और अरविंद केजरीवाल, दोनों ही नेता अपनी अपनी सीटों पर इस वक्त बढ़त बनाए हुए हैं और तेजी के साथ में ये ग्राफ बढ़ रहा है आम आदमी पार्टी का।
जी बिल्कुल, देखिए मनीष सिसोदिया हो या अरविंद केजरीवाल।